Hello students, welcome back in Goodwill Educare. क्या हाल चाल है बच्चे, कैसे हैं आप लोग? कैसे चल रहा है आप लोग का पढ़ाई लिखाई? अच्छा चल रहा है? चलिए, यदि अच्छा चल रहा है तो बहुत अच्छी बात है। और बच्चे मेहनत की रफ्तार तेज कीजिए, पहले से ज़्यादा मेहनत करिए, क्योंकि अब आपके प्री बोर्ड और बोर्ड दोनों में ज़्यादा समय बचा नहीं है। तो बोर्ड एग्जाम के प्रति सीरियस होते हुए पढ़ाई में जोरों शोरों से लग जाइए, ताकि एक सम्मानजनक मार्क्स अचीव कर सके। ठीक है, क्योंकि मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता है। पढ़ने के लिए मेहनत करना पड़ता है, सफलता मेहनत से ही मिलता है, उसके अलावा ऐसा कुछ नहीं है कि जिससे सफलता आपको मिल जाए। ठीक है, तो मेहनत करिए जोरों शोरों से। चलिए बच्चे, तो ऑलरेडी प्रीवियस क्लासेस में हम financial statements of company पढ़ रहे थे। आज के क्लास में भी हम वही पढ़ेंगे, बट प्रीवियस में मैंने financial statements of company में बैलेंस शीट और उसके हेड सब हेड के बारे में आपको पढ़ाया था। आज के क्लास में फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम statement of profit and loss के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, और आज की क्लास में statement of profit and loss के सभी आइटम के बारे में आपको अच्छे से समझा देंगे कि उसमें फॉर्मेट में क्या क्या आता है और उसके नोट्स टू अकाउंट्स में क्या आएगा। ठीक है, तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं बिना देर किए हुए एक दमदार लाइक के साथ सेशन को शुरू करते हैं। चलिए बच्चे, पेन और पेपर मेरे साथ साथ लेके बैठ जाइए, ताकि जो हम लिखवाएंगे वो आप लिखेंगे। ठीक है, क्योंकि इस चैप्टर में नोट्स ही बनाना है और उसको लर्न करना है। ठीक है, जो कुछ भी हम बोले बच्चे नोट कर लीजिए, तुरंत वीडियो को पॉज करके नोट करिए। ठीक है, चलिए तो देखिए आज के क्लास का टॉपिक क्या है, form of statement of profit and loss. Statement of profit and loss के फॉर्मेट के बारे में पढ़ेंगे कि statement of profit and loss account का फॉर्मेट क्या होता है, and after that notes to accounts regarding statement of profit and loss, statement of profit and loss के नोट्स टू अकाउंट्स के बारे में भी आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले आपके सामने स्क्रीन पे statement of profit and loss का फॉर्मेट है। इस फॉर्मेट को सबसे पहले आप लोग नोट कर लो, सबसे पहले इस फॉर्मेट को नोट कर लीजिए। ठीक है, ओके। अब देखते हैं इस फॉर्मेट में क्या आता है। ऑलरेडी हम पार्ट फर्स्ट में भी आपको स्टेटमेंट ऑफ पी एल के फॉर्मेट बताए थे, बट वहां पे केवल फॉर्मेट ही बताए थे। आज की क्लास में इस फॉर्मेट के हर एक आइटम के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले आता है बच्चे इसमें आपको रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, सबसे पहले रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आता है, ठीक है। आ, उसके बाद आता है अदर इनकम, अभी बताएंगे रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में क्या आता है। और इस रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और अदर इनकम को अगर आप ऐड कर दो तो you will get total income. First और सेकंड को ऐड कर दोगे तो थर्ड में आपको आ जाएगा total income. After that expenses आता है। हमने आपको बताया था एक्सपेंसेस में सात तरह के एक्सपेंस होते हैं, जिसमें लास्ट में अदर एक्सपेंस थी, लास्ट में अदर है, याद हो गया। अब जो छह हैं उसको दो पार्ट में याद करो, ऊपर का तीन एक साथ, नेक्स्ट तीन एक साथ। तो ऊपर के तीन में हो गया cost of material consume, purchase of stock in trade, change in inventory of finish goods, work in progress and stock in trade. ये तीन इन्वेंट्री से रिलेटेड हो गया ऊपर का। नेक्स्ट तीन क्या है, employee benefit expense, finance cost, depreciation and amortization, and the last one is other expense. तो ओवरऑल सेवन एक्सपेंसेस जो हुए, इन सातों एक्सपेंसेस को अगर आप ऐड करो तो you will get total expenses. आपको क्या निकलेगा, टोटल एक्सपेंसेस। आफ्टर that ये जो टोटल इनकम आया था, इस टोटल इनकम में से टोटल एक्सपेंस को माइनस करोगे तो you will get profit before tax. Third के टोटलिंग में से फोर्थ का टोटलिंग माइनस करेंगे तो you will get profit before tax, tax से पहले का प्रॉफिट। अब इसमें से टैक्स पे करेंगे सरकार को। Let's imagine कि टैक्स से पहले का प्रॉफिट सौ रुपया है। अब सरकार ने कहा थर्टी परसेंट टैक्स दीजिए, तो सौ का थर्टी परसेंट तीस रुपया टैक्स चला गया। तो बताओ टैक्स से पहले सौ रुपया था, तीस परसेंट सरकार को टैक्स चला गया, टैक्स के बाद कितना बचा, seventy. That is profit before tax रहेगा। फिर आफ्टर that tax calculate करेंगे, फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स में से टैक्स माइनस कर लेंगे तो we will get profit after tax. This one is format. तो ये लाइन से आपको याद होना चाहिए कि सबसे पहले सबसे पहले टॉप में revenue from operation, then other income, और उन दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल इनकम। ऊपर का तीन याद हो गया, revenue from operation, then other income, then उन दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल इनकम। फिर एक्सपेंसेस में याद करोगे कि एक्सपेंसेस सात तरह के होते हैं। सबसे पहले आएगा कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, फिर purchase of stock in trade, फिर change in inventory of finish goods, work in progress and stock in trade. फिर तीन याद हो गया, फिर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस, फिर फाइनेंस कॉस्ट, फिर depreciation and amortization, and the last one is other expenses. फिर सबको ऐड करेंगे तो total expense. Then total income में से टोटल एक्सपेंस माइनस करेंगे तो we will get profit before tax, ठीक है। फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स में से टैक्स माइनस करेंगे तो आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ठीक है। ये फॉर्मेट है, सभी बच्चे इस फॉर्मेट को नोट कर लीजिए, सभी स्टूडेंट्स इस फॉर्मेट को नोट कर लीजिए। Done, okay. अब बच्चे हम लोग इस फॉर्मेट के हर एक आइटम के बारे में वन बाय वन डिटेल में पढ़ेंगे कि इसमें क्या क्या आता है। जैसे ये तो फॉर्मेट हो गया स्टेटमेंट ऑफ पीएल का। अब इसके नीचे नोट्स टू अकाउंट में जैसे कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में जो कुछ भी आता है वो नोट्स टू अकाउंट में लिखा रहेगा और उसका सम यहाँ पे बस लिखाएगा, ठीक है, जैसे बैलेंस शीट में था, ठीक ना। ओके, तो चलिए देखते हैं रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में क्या आता है। तो इसको नोट हो गया, ओके।
अब देखिए revenue notes to accounts regarding statement of profit and loss, statement of profit and loss के नोट्स टू अकाउंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, उसमें क्या क्या आता है। तो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन क्या होता है? It it is the revenue earned from business activities of the company. देखिए it is the revenue earned from business activities of the company, मतलब कि कंपनी का जो मेन बिजनेस है उससे जो कंपनी मनी अर्न कर रहा है वो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में जाएगा, ठीक है। It will be shown in notes to account, इसको नोट्स टू अकाउंट में शो करते हैं। क्या क्या रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आएगा ये देखिए, revenue from sale of product, revenue from sale of product, revenue from sale of services and the revenue from sale of scrap. तो तीन आइटम याद रखना कि revenue from sale of product, revenue from sale of services और revenue from sale of scrap. यहां पे हम ग्रॉस मतलब total revenue minus return, revenue मतलब सेल्स, तो देखो sale of goods, sale of services और सेल ऑफ स्क्रैप। स्क्रैप क्या होता है? जैसे आपका जिस चीज का बिजनेस है उसका कार्टून ये सब होता है ना, जैसे मोबाइल के दुकानदार के लिए मोबाइल का कार्टून, या जो भी दुकानदार है, कपड़े का दुकानदार है, कट पीस वगैरह, ये सब स्क्रैप कहलाता है। तो ये सब मेरा मेन काम होता है बे, बेचना। बार बार बिजनेस करोगे तो वो सब बेचते रहोगे। तो देखो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में क्या क्या आएगा, तो sale of product, sale of services, sale of scrap. सवाल होगा आपके मन में क्या सर इसको लाइन से रटना है? नहीं, लाइन से नहीं, बस हम इसमें से किसी का नाम पूछे आपसे कि बताओ सेल ऑफ प्रोडक्ट कहाँ जाएगा, सेल ऑफ सर्विसेज कहाँ जाएगा, सेल ऑफ स्क्रैप कहाँ जाएगा, कुछ भी पूछे तो आप उसका हमें बताना कि सर रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में, ठीक है, कहाँ पे रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, लाइन से नहीं, बस इसमें ये सब आता है। रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन क्या आता है बताओ? Sale of product, sale of services, sale of scrap. Clear, note it. चलिए इसको नोट कर लीजिए। ओके नेक्स्ट, अब बताइए रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के बाद आपका नेक्स्ट क्या था? ये तो क्लियर हो गया कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में नोट्स में आएगा sale of product, sale of services, sale of scrap, किसी का नाम दे सर तो वो आएगा रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में। दूसरा क्या है? Other income. बच्चे अदर इनकम ना रटना नहीं है, अदर इनकम बहुत इजी है। जैसे आपने रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन याद कर लिया कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में sale of product, sale of services, sale of scrap है, इसके अलावा जो भी इनकम आपके दिमाग में क्लिक करे, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में जो तीन इनकम गया ना, sale of product, sale of services, sale of scrap, उसके अलावा जो कुछ भी इनकम आपके दिमाग में क्लिक कर रहा है, क्योंकि सर जैसे जैसे discount receive, commission receive, interest receive, dividend receive, gain on sale of investment, कुछ भी उन तीन इनकम के अलावा जो भी क्लिक करे वो सब जाएगा कहां पे? अदर इनकम में। कहां पे जाएगा? अदर इनकम में। देखिए अदर इनकम में क्या है, अदर इनकम याद नहीं करना है, Other income is the revenue that is not earned from business activity. Business activities को छोड़ के, क्योंकि बिजनेस एक्टिविटीज का इनकम रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में गया, उसको छोड़ के जो भी इनकम है वो सब अदर इनकम में। जैसे क्या क्या आएगा अदर इनकम में? Interest income, dividend income, gain on sale of investment, rent receive, discount receive, commission receive, profit on sale of fixed asset, sale of miscellaneous item, sale of miscellaneous item that just that is newspaper, newspaper sell किए, ठीक है, ये आ गया रिफंड ऑफ इनकम टैक्स। अब देखो, अब यहाँ पे जो कुछ भी इनकम है ये सब अदर इनकम में जा रहा है। तो सवाल है सर क्या इसको रटेंगे? नहीं बच्चे, इसको याद नहीं करना है। स्टेटमेंट ऑफ पीएल में इनकम दो ही जगह जाता है, एक रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में और दूसरा अदर इनकम में। आपने रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का याद कर लिया कि अच्छा sale of product, sale of services, sale of scrap revenue from operation में आता है। इसके अलावा कोई कुछ भी इनकम पूछे, rent receive, discount receive, commission receive, gain on sale of investment, dividend receive, कुछ भी, तो आप बोलना अदर इनकम। तो इसको याद नहीं करना है, याद रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन वाले कर लीजिएगा। तो उसके अलावा जो भी इनकम आए वो सब अदर इनकम में बोलिएगा। समझ गए बात ना? चलिए इसको नोट करिए, फटाफट नोट करिए, ठीक है। और आप लोग केवल लेक्चर देखते हो, लाइक वगैरह नहीं करते हो। हम चाहते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ कंपनीज का पार्ट फाइव में हमारा सबसे ज्यादा लाइक होना चाहिए। तो आप लोग लाइक नहीं करते हो, केवल लेक्चर से नोट कर लेते हो, समझ लेते हो और लाइक नहीं करते हो। तो प्लीज इस वीडियोज को सभी बच्चे अधिक से अधिक शेयर करिए और आप भी लाइक करिए, ठीक ना। और कमेंट में मुझे जरूर जरूर कमेंट करिएगा, अभी करिए कि आपको बाकी के चार लेक्चर और ये लेक्चर कैसा लग रहा है, जरूर करिएगा कमेंट। लाइक अभी फटाफट करिए सही बच्चे। चलिए नोट करिए। ओके नेक्स्ट, देखो बच्चे, ये हम रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के बारे में पढ़ लिए, अदर इनकम के बारे में पढ़ लिए। इन दोनों इनकम को ऐड करोगे तो आपको आएगा टोटल इनकम, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया? यहां तक क्लियर है कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आएगा main income, revenue from sale of product, sale of services, sale of scrap. Other income में उन तीन के अलावा जो भी इनकम रहे वो सब अदर में जाएगा, ठीक है, ओके। और इन दोनों के सम को ऐड करेंगे तो टोटल इनकम आ जाएगा। फर्स्ट और सेकंड के सम को ऐड करेंगे तो टोटल इनकम, ठीक है। Then expenses की बात करते हैं। एक्सपेंसेस का नाम लाइन से याद होना चाहिए सबसे पहले आपको, ये फॉर्मेट लाइन से याद होना चाहिए, चाहे जैसे याद करें आप। इसके बाद अब इस एक्सपेंसेस में क्या क्या आता है किसके अंदर ये बताएंगे, बस इतना ही तक जो आपको याद करना है कि किसके अंदर क्या आ रहा है ये बताएंगे, और उसका भी तरीका बताएंगे क्या याद करना है क्या नहीं करना है, ठीक ना, ओके। चलिए नेक्स्ट, ये बता दिए आपको, अदर इनकम बता दिए। चलिए अब एक्सपेंसेस के बारे में बताएंगे। एक्सपेंसेस में एक है cost of material consumed. Cost of material consume क्या होता है, देखिएगा, लिखा है cost of material consume means cost of raw material and other materials consumed in manufacturing the goods, it will be calculated as follows. Cost of material consume का मतलब होता है कि किसी भी गुड्स को कंज्यूम प्रोड्यूस करने में जो भी मटेरियल कंज्यूम हुआ है, जो भी मटेरियल लगा है गुड्स को बनाने में, उसे हम कहते हैं cost of material consume. Cost of material consume, ठीक है। कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में क्या क्या आता है, कैसे कैलकुलेट होता है, ये देखिए। Opening inventory of raw material, opening session के शुरुआत में जो था, plus purchase of raw material minus closing inventory of raw material. For example मान लो बच्चे कि हमारे पास ओपनिंग मटेरियल सेशन के शुरुआत में हजार रुपए का था ओपनिंग, हमने सेशन के में परचेज पंद्रह सौ का और किया। जैसे मेरे पास शुरू में सेशन के शुरुआत में ओपनिंग स्टॉक मटेरियल का हजार रुपए का था, हमने पंद्रह सौ रुपए का मटेरियल और परचेज किया, तो कुल कितना मटेरियल हमारे पास हो गया? क्योंकि सर हजार पहले से था, पंद्रह सौ आपने और परचेज किया तो दो हजार पांच सौ। और साल के अंत में मेरे पास क्लोजिंग मटेरियल पांच सौ रुपए का बचा हुआ है। तो बताओ हमने मटेरियल कितना कंज्यूम किया गुड्स बनाने में। ध्यान देना, हमारे पास गुड्स बनाने से पहले मटेरियल एक हजार का पहले से था ओपनिंग मटेरियल, हमने पंद्रह सौ रुपए का मटेरियल और परचेज किया सेशन में, तो हजार पहले से था, पंद्रह सौ और परचेज किए तो दो हजार पांच सौ हुआ ना। ओके, और कहोगे सर अंत में कितना बचा था मटेरियल गुड्स बनने के बाद, हम कहेंगे पांच सौ का बचा हुआ था। क्योंकि सर दो हजार पहले से था, पंद्रह सौ आपने और परचेज किया, हुआ दो हजार पांच सौ, अब पांच ही सौ बचा हुआ है, इसका मतलब दो हजार का मटेरियल कंज्यूम हो गया गुड्स बनाने में, ठीक है। तो वही है कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, कि कितने वैल्यू का मटेरियल गुड्स बनने में कंज्यूम हुआ। इसको निकालने का बस फॉर्मूला होता है opening inventory plus purchase of material minus closing. ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, कई बार कैलकुलेशन दे देता है इस फॉर्मूला पे बेस्ड कि calculate cost of material consume, तो याद रहेगा opening inventory of material plus purchase minus closing, ठीक है। ओके, नोट it, note कर लीजिए इसको, डन। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है purchase of stock in trade. Purchase of stock in trade क्या होता है? Purchase of stock in trade में है the term stock in trade means goods purchase for reselling. Goods purchase for reselling, कि जो गुड्स हम बेचने के लिए खरीदते हैं उसे purchase of stock in trade कहते हैं। बच्चे हम एक बिजनेसमैन हैं तो कई बार हम गुड्स खरीदते हैं और उसका फर्दर प्रोसेसिंग ना करके सीधे बेचते हैं, तो वो goods purchase of stock in trade में आएगा, ठीक है।
In case the company carries out further processing, यदि कंपनी फर्दर प्रोसेसिंग करता है on the goods purchase, then they are not classified as purchase on goods, purchase of stock in trade, but becomes the part of cost of material consumed. ध्यान देना इस बात पे कि कंपनी यदि गुड्स खरीदती है और उस गुड्स से यदि फर्दर प्रोसेसिंग करती है, नेक्स्ट स्टेप बना के, नेक्स्ट मतलब कंपनी के अगर गुड्स खरीद के कंपनी के लिए अगर वो गुड्स रॉ मटेरियल है उससे दूसरा गुड्स बनाएगी, तब वो purchase of stock in trade में नहीं आएगा, तब वो आएगा कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में। बट अगर कंपनी if the but यदि कंपनी उस गुड्स को खरीद के सीधे सेल करे तब वो purchase of stock in trade में आएगा, ठीक है। If any semi finish goods और material purchased for further processing, the same should be classified as cost of material consume rather than stock in trade. यदि कंपनी गुड्स खरीद के उससे फर्दर प्रोसेसिंग करे तो वो कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में आएगा, लेकिन अगर कंपनी कोई भी मटेरियल खरीद के सीधे उसको सेल करे तो वो स्टॉक इन ट्रेड में आएगा। तो हम आपको स्टॉक इन ट्रेड का मतलब बता दिए, stock in trade means goods purchase for reselling, ठीक है। Stock in trade means goods purchase for reselling, यही सेंटेंस इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है ना, कि जो गुड्स खरीदे हैं बेचने के लिए, ठीक है, क्लियर है, नोट कर लीजिए इसको। नेक्स्ट, इसमें बस मीनिंग जानना था। नेक्स्ट है change in inventory of finish goods, work in progress और स्टॉक इन ट्रेड। तो चेंज इन इन्वेंट्री का फॉर्मूला क्या होता है बच्चे? Opening inventory minus closing inventory, opening inventory minus closing inventory, that is change in inventory. ध्यान रखना एक बात, जब अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स पढ़ोगे तो चेंज इन इन्वेंट्री को ध्यान रखना। कहोगे सर कैसे? अकाउंट्स में इस चैप्टर में चेंज इन इन्वेंट्री का फॉर्मूला है ओपनिंग माइनस क्लोजिंग, और जब इकोनॉमिक्स पढ़ोगे नेशनल इनकम, और वहां पे जो एक्सपेंडिचर मेथड में करते थे ना, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में दो पार्ट था ना, gross domestic fix capital formation और चेंज इन स्टॉक, वहां पे चेंज इन इन स्टॉक का फॉर्मूला है क्लोजिंग माइनस ओपनिंग। तो बच्चे इस बात पे ध्यान देना, जब एक अकाउंट्स का एग्जाम देने जाना तो ओपनिंग माइनस क्लोजिंग, और इकोनॉमिक्स का एग्जाम देने जाना तो क्लोजिंग माइनस ओपनिंग, इस बात को ध्यान देना, ठीक है। तो change in inventory of finish goods, work in progress और स्टॉक इन ट्रेड का फॉर्मूला होता है ओपनिंग माइनस क्लोजिंग। तो सबसे पहले change in inventory of finish goods, तो opening inventory of finish goods minus closing inventory of finish goods, तो ये निकला। फिर change in inventory of work in progress, तो opening inventory of work in progress minus closing, तब ये निकला। फिर opening inventory of stock in trade minus closing inventory of stock in trade, ये निकला। तो ये ए बी सी तीनों को अगर ऐड कर दोगे तो आपको निकल जाएगा net change in inventory of finish goods, work in progress और स्टॉक इन ट्रेड, ठीक है ना। फॉर्मूला नोट कर लीजिए, नोट it.
हो गया, डन, ओके। नेक्स्ट नेक्स्ट है एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंस। बच्चे एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंस क्या होता है? ये बहुत इजी है। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस जैसे एम्प्लॉय को हम जो कुछ भी पे करते हैं, just like a wages, salary, bonus, leave encashment, provident fund, gratuity, जो कुछ भी हम एम्प्लॉय को पे करते हैं वो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में आता है, ठीक है। चलिए देखिए क्या क्या है इसमें। वेजेज uh, आएगा इसमें, सैलरी आएगा, बोनस आएगा, लीव इनकैशमेंट आएगा, कंट्रीब्यूशन टू प्रोविडेंट फंड आएगा, and funds like gratuity fund आएगा, सुपर एनुएशन फंड आएगा, स्टाफ वेलफेयर एक्सपेंस में क्या क्या आएगा, इसी में रिलेटेड है कैंटीन एक्सपेंस जो एम्प्लॉय को पे करते हैं, medical expenses, expenses on employee stock option scheme, employee stock purchase plan. तो इसमें किसी का नाम दिया रहे आपको कि wages, salary, bonus, leave encashment, canteen expense, employee stock option scheme, employee stock purchase plan, ये सब का है किसके अंदर आएगा? तो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस के अंदर आएगा, ठीक है। तो चलिए इसको नोट करिए जल्दी से, इसको नोट करिए, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, यहां से क्वेश्चन पूछेगा ये बच्चे, इंपॉर्टेंट है, एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंस से क्वेश्चन पूछेगा, इसका आइटम दिया रहेगा। बाकी जो अभी बताए थे ना कि कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम और चेंज इन इन्वेंट्री, उससे कम चांस है, स्टॉक इन ट्रेड से कम चांस है पूछने का, इससे पूछा जाएगा। हो गया, नोट कर लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है फाइनेंस कॉस्ट, ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें क्या आएगा। फाइनेंस कॉस्ट में दो तरह के एक्सपेंस होते हैं, एक इंटरेस्ट से रिलेटेड, एक बोरोइंग कॉस्ट से रिलेटेड। इंटरेस्ट से रिलेटेड जो होते हैं वो इसमें कुछ भी आएगा सब इंटरेस्ट एक्सपेंस फाइनेंस कॉस्ट में आएगा। तो इंटरेस्ट एक्सपेंस में आएगा interest paid on term loan, interest paid on overdraft और cash credit, interest on debenture, bond, public deposit. और बोरोइंग कॉस्ट से रिलेटेड क्या हो जाएगा फाइनेंस कॉस्ट में? डिस्काउंट और loss on debenture, return of premium payable on redemption of debenture, return of loan processing charge, guarantee charge, commitment charge और commission paid for deposit mobilisation, ठीक है। तो फाइनेंस कॉस्ट में इंटरेस्ट वाला तो आपको याद ही रहेगा, बस ये वाला याद कर लेना, ये वाला याद कर लेना कि क्या क्या आता है, discount, premium payable on redemption of debenture, return of loan processing charge, guarantee charge, commitment charge, commission on deposit mobilisation, ये बस याद कर लेना कि ये सब फाइनेंस कॉस्ट में आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से पूछा जाएगा। इस वाले में किससे पूछा जाएगा? एक तो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस से पूछा जाएगा और दूसरा फाइनेंस कॉस्ट से। नोट करिए इसको, नोट it.
Done, okay. Next next है depreciation and amortization expense. Depreciation and amortization, बच्चे डेप्रीसिएशन वर्ड यूज करते हैं टेंजेबल फिक्स एसेट्स को राइट ऑफ करने के लिए, और एमोर्टाइजेशन वर्ड यूज करते हैं इनटेंजेबल फिक्स एसेट्स को राइट ऑफ करने के लिए। जैसे मान लो कि patents written off, computer software amortize, ठीक ना। तो डेप्रीसिएशन वर्ड टेंजेबल के लिए, एमोर्टाइजेशन इनटेंजेबल के लिए। इसमें कुछ याद करना नहीं है, नोट कर लीजिए इसको, बहुत ईजी है ये। डन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो है अदर एक्सपेंस। ये अदर एक्सपेंस, सवाल है सर इतना याद करना पड़ेगा? नहीं बच्चे, बिल्कुल याद नहीं करना पड़ेगा। अदर एक्सपेंस में पहले क्या क्या आता है पहले ये देखो। अदर एक्सपेंस में क्या आएगा? Carriage, carriage inward, carriage outward, freight, manufacturing expense, rent rates and tax, insurance, less prepaid, discount allowed, commission allowed, bad debt, provision for bad debt, repairs, repair to machinery, building, fixed assets, trade expense, administrative and office expense, telephone expense, bank charges. Bank charges इसमें इंपॉर्टेंट है। कहोगे सर क्यों? क्योंकि बैंक चार्जेस जब पूछता है ना तो बच्चे गलती से इसको लिख देते हैं किस वाले में, बैंक चार्जेस को लिख देते हैं फाइनेंस कॉस्ट में, ठीक है। ये ध्यान रखना, बैंक चार्जेस आपका फाइनेंस कॉस्ट में नहीं जाएगा, बल्कि बैंक चार्जेस अदर एक्सपेंस में आएगा। This one is important. Loss on sale of fixed assets, director fee, audit fee, conveyance expenses, travelling expense, courier charge, telephone expenses, in internet expenses and entertainment expenses, ये सब आपको अदर एक्सपेंस में आता है। तो सवाल है कि सर इतना याद करना पड़ेगा? नहीं बच्चे, एक बात आपको बताते हैं, ध्यान दो, ध्यान देना मेरी बातों पे। जैसे आपको एक्सपेंसेस जब शुरू हुआ है, ध्यान दो, तो एक्सपेंसेस में कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, तो बस इसका फॉर्मूला याद कर लेना, ठीक है। Purchase of stock in trade में कुछ याद नहीं करना है, बस सिंपल है, stock purchase for resale, stock purchase for resale इसमें आता है, ठीक है। नेक्स्ट चेंज वाले में याद कुछ नहीं करना है, इसमें भी ओपनिंग माइनस क्लोजिंग बस याद रखना है, ओपनिंग स्टॉक माइनस क्लोजिंग। अब बताओ तीन जो भी बताए, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, तो उसमें फॉर्मूला था opening plus purchase minus closing. Stock in trade में कुछ था नहीं, पर goods purchase for resale. Change वाले में है ओपनिंग माइनस क्लोजिंग, ठीक है, ओके। ये तीन अलग है थोड़ा सा। अब इंप्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस को याद करना, तो इसमें क्या है, इंप्लॉय से रिलेटेड खर्चा, जैसे wages salary, wages salary, leave encashment, provident fund, gratuity fund, तो इंप्लॉय से रिलेटेड जो इंप्लॉय को हम पे करते हैं, तो ये आपका आ गया किसमें, इंप्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंस में, ठीक है। तो ये तो याद कर लिए। इसके बाद बच्चे इसके बाद फाइनेंस कॉस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना। एम्प्लॉय बेनिफिट तो आपको याद हो गया क्योंकि एम्प्लॉय से रिलेटेड है। फाइनेंस कॉस्ट में दो तरह के हैं, इंटरेस्ट एक्सपेंस और बोरोइंग कॉस्ट। तो ये दोनों को याद कर लो, सबसे ज्यादा इसी को याद करना, ठीक ना। ओके, इसको याद कर लिए मान लो। फिर डेप्रीसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन में कुछ याद वाद करना नहीं है। अब जब आप बाकी सब इधर का याद कर लिए, उसके अलावा जो कुछ भी एक्सपेंसेस आए वो सब अदर इनकम में जाए। जो भी एक्सपेंसेस आएगा उधर के अलावा वो सब अदर इनकम में जाएगा। अदर सॉरी अदर इनकम बोल दिए by mistake, other expenses, other expenses, other expenses में जाएगा। जो भी expenses, finance cost, depreciation and amortization, employee benefit expense, उन तीन और उधर के मटेरियल वगैरह छोड़ के जो भी एक्सपेंसेस आएगा वो सब एक्सपेंसेस अदर एक्सपेंसेस में जाएगा, ठीक है, अदर एक्सपेंसेस। तो ये याद नहीं करना है, एक बार देख लेना है, एक बार इसको देख लेना है एक दो बार। अब बाकी उधर का अच्छे से याद कर लीजिए कि अच्छा एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में क्या जाएगा, फाइनेंस कॉस्ट में क्या जाएगा, डेप्रिसिएशन एमोर्टाइजेशन क्या होता है। उसके अलावा जो भी एक्सपेंसेस आए वो सब एक्सपेंसेस अदर एक्सपेंसेस में जाएगा। बताओ इजी तरीका है ना, कि आपके पास इससे भी इजी कोई है तो बता सकते हो मुझे। सबसे बेस्ट है कि इसको याद नहीं करना है, एक बार दो बार देख लेना है बस, उधर वाला याद कर लेना फाइनेंस कॉस्ट वाला, ठीक ना। और ध्यान रखना बैंक चार्जेस पे अक्सर बच्चे गलती करते हैं, बैंक चार्जेस को लिख देते हैं फाइनेंस कॉस्ट में, नहीं, this one is important for examination purpose, ये अदर एक्सपेंसेस में जाएगा, बैंक चार्जेस फाइनेंस कॉस्ट में नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लो सभी बच्चे, नोट कर लीजिए, Done, okay. Next next question है हमारा, under which line item major head of the statement of profit and loss of the company following item will be shown. ये आइटम कहाँ जाएगा ये आपको बताना है, किस हेड में जाएगा स्टेटमेंट ऑफ पीएल के। क्या क्या आइटम है, सेल है, सेल है, वेजेज है, इंटरेस्ट अर्न्ड है, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट मोबिलाइजेशन है, इंटरटेनमेंट एक्सपेंस है, सेल ऑफ स्क्रैप है, purchase of stock in trade है और इंटरेस्ट ऑन टर्म लोन है। Interest on term loan note करिए तो इसको, हो गया। चलिए इसका इसको सॉल्यूशन देखिए कैसे होगा।
देखिए सेल, तो सेल किस में आएगा बच्चे? सेल आएगा major head revenue from operations में। नेक्स्ट क्या है? वेजेज। तो अभी बताए थे कुछ देर पहले आपको कि वेजेज आएगा एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंसेस में। नेक्स्ट इंटरेस्ट अर्न्ड, मतलब हम अर्न किए हैं, तो अर्न किए हैं तो ये इनकम है, ये जाएगा अदर इनकम में। Next interest on public deposit pay कर रहे हैं, पब्लिक डिपॉजिट पे इंटरेस्ट, ये जाएगा आपको फाइनेंस कॉस्ट में, finance cost. Next entertainment expenses, ये जाएगा आपको अदर एक्सपेंसेस में। नेक्स्ट है सेल ऑफ स्क्रैप, ये जाएगा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन था ना, sale of product, sale of services, sale of scrap, याद आया। Next purchase of stock in trade, ये purchase of stock in trade में ही जाएगा, purchase of stock in trade. Interest on term loan, term loan पे इंटरेस्ट पे करेंगे, ये भी फाइनेंस कॉस्ट में जाएगा। इसको नोट कर दो बच्चे, सही बच्चे इसको नोट करिए तो हो गया। तो एग्जाम में ऐसा ही क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से।
ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक ना। एग्जाम में ऐसा ही क्वेश्चन आता है, इसको नोट कर लीजिए, एग्जाम में ऐसा ही क्वेश्चन आपको आएगा, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट है आज का last question, under which major head head of the statement of profit and loss of the company following item will be appear. क्या क्या आइटम है? बोनस है, इंटरनेट एक्सपेंसेस है, discount on issue of debenture written off, revenue from services rendered, material purchase और गुडविल एमोर्टाइज। चलिए इसको नोट करिए, क्वेश्चन को नोट करिए, क्वेश्चन हो गया। चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं, नाइन का सॉल्यूशन, ठीक है। देखिए बोनस, बोनस किस में आएगा बच्चे बताओ? एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंसेस में आएगा bonus. Internet expenses, internet expenses आएगा आपको अदर एक्सपेंसेस में। नेक्स्ट है discount on issue of debenture written off, discount on issue of debenture written off, ये आ जाएगा फाइनेंस कॉस्ट में। फाइनेंस में था ना बोरोइंग, फाइनेंस के किस में? Borrowing. Revenue from services rendered, ये आएगा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में। Next material purchase, material purchase किस में आएगा जी? कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में। नेक्स्ट गुडविल एमोर्टाइज किस में आएगा? Depreciation and amortisation expense, ठीक है, नोट करिए इसको।
हो गया, नोट कर लिए। चलिए तो बच्चे ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, ठीक है, समझ गए बात ना। अब अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपको हमने बहुत अच्छे से पढ़ाया है और आपको याद भी हो गया। और एक बढ़िया सा प्यारा सा कमेंट कमेंट सेक्शन में जरूर करिएगा यूट्यूब पे, क्योंकि इतना मेहनत आपके लिए करते हैं, एक कमेंट तो बनता है। एक कमेंट पे मेरा राइट है, एक लाइक पे मेरा राइट है, एक शेयर पे मेरा राइट है। और ये मेरा ही नहीं, ये आपका भी राइट है कि पढ़े हैं तो वीडियो को लाइक कर दे, सर के लिए कमेंट कर दे, दोस्तों को शेयर कर दे। इतना मेहनत जो करते हैं इसका क्या रिटर्न रिवार्ड है? इतना ही तो मांगते हैं कि कोई चार्ज सब्सक्रिप्शन तो ही ना फ्री में दे रहे हैं आपको, इतना तो कर दो। और सबसे ज़्यादा लाइक इस वीडियो पे होना चाहिए, ठीक ना, सबसे ज़्यादा लाइक और व्यू होना चाहिए, इसके लिए आप अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करिए, ठीक है। सुनिए, अब ऐसे कोई भी स्टूडेंट्स जो हमसे ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं, बच्चे आप ऑनलाइन पढ़ते हो आपको समझ में आता है और आप चाहते हो हमसे फेस टू फेस पढ़ना, जो बच्चे हमसे ऑफलाइन जुड़ना चाहते हैं Goodwill Educare में, तो हमारे ऑफलाइन सेंटर के लिए हमारा जो ऑफलाइन सेंटर का एड्रेस वाराणसी में है, तो वाराणसी में ज्वाइन करिए। वाराणसी में कहां पे एग्जैक्ट एड्रेस है B thirty slash seventy four Ravidas gate beside Lanka थाना वाराणसी। वाराणसी में आप बी एच यू के पास आएंगे, रविदास गेट है, गेट के अंदर घुसेंगे सौ मीटर बाद लंका थाना है, थाना के जस्ट बगल में Goodwill Educare का मेन रोड पे ऑफलाइन सेंटर है। जिनको भी ज्वाइन करना है ऑफलाइन सेंटर में इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ कॉमर्स के लिए, सी यू ई टी में बीकॉम और एमकॉम एंट्रेंस के लिए, और BCom first second third year के लिए, चाहे सी ए या सी एस कोर्सेज के लिए, वो बच्चे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करें, ठीक है। या गूगल मैप पे भी अगर आप लिखेंगे Goodwill Educare तो हमारे ऑफलाइन सेंटर का एड्रेस आ जाएगा। अगर आप पेड कोर्सेज परचेज करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से Goodwill Educare का ऐप डाउनलोड करिए, प्ले स्टोर से Goodwill Educare का ऐप डाउनलोड करिए, जहां से आप पेड कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। फ्री नोट्स भी ऐप पे अवेलेबल है, ठीक है। और बच्चे हाँ, शेयर करना ना भूले आज के वीडियोज को। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि वीडियोज अपलोड होते ही सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले, ठीक है। और इस तरह से आपका financial statements of company chapter complete हो गया और आपने नोट्स बना लिया, उसको लर्न कर लो और एक बार ये पांचों लेक्चर दोबारा देख लेना। जब पांचों दोबारा देख लोगे तो रिकॉल हो जाएगा सारा पॉइंट कि हमने कौन कौन सा स्ट्रेटेजी बताया है याद करने के लिए। और ये चैप्टर बेस्ट चैप्टर है, क्योंकि याद करोगे भूलोगे, फिर दोबारा रिवाइज करोगे फिर रिकॉल हो जाएगा और फिर कभी नहीं भूलोगे, इसकी गारंटी है। अगर आपने लेक्चर दोबारा देख लिया तो गारंटी है कि कभी भूलोगे नहीं। और पूरे इस पार्ट बी के बुक में ये सब पॉइंट बार बार रिकॉल होगा, ठीक है। और आपके एक्सरसाइज क्वेश्चन में भी चैप्टर के पीछे दिया होगा आइटम्स, हेड, सब हेड, तो उसको अच्छे से क्या करिएगा, लर्न कर लीजिएगा। आपके बुक में इलस्ट्रेशन में भी होगा question, item, head, sub head, learn कर लीजिएगा। और पार्ट फोर में जो हम पी वाई क्यूज बताए थे उसको भी आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा, ठीक ना। नोट बना लीजिएगा उसका, अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा और उसको लर्न करिएगा। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन वही सब है, ठीक है। फिर हम मिलेंगे आपसे नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आप याद करते रहिएगा, ठीक है, और अपना ख्याल रखिएगा, क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। वीडियो को शेयर जरूर कर लीजिएगा, ठीक ना। Take care, bye bye.